मुझा नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी नियूज और दिन भर के तमाम खबरों के साथ वेप्ट्री ती सागत खबरों में बात करेंगे सबसे पहले आज की सुर्ख्यों की गोल्मूरी में स्थानी ये वकों ने अमरित सिंग से की मारपेच चेन और अंगोठी की की छिनताई देश भर में भाजपा द्वारा सभी जिलों में निकाली गई तिरंगा यात्रा सीता राम बेरा थाना शेत्रे से ओरिसा पुलिस वा जमशित्पुल पुलिस ने संयुक्त अभ्यान के तहट 24 टन स्क्रेप किया जब्द और पसिद्ध भोचपूरी गाई का कलपना पटवारी के भक्ती गीतों से जूमे शोता खबर अविस्तार से गोलमुरी के नामदा बस्ती निवासी अमरित सिंग से इस्थाने युवकों ने मारपिट कर खायल कर दिया घटना के संबन में खायल अमरित सिंग की पत्मी निशाकौर ने बताया कि उसका पती टिसको में काम करता है वहापनी बाइक से घर से बाहर निकला ट्यूब कमपनी के पास इस्थाने दो युवकों ने अमरित सिंग से पैसे की मांग की और मारपिट की निशाकौर ने कहा कि उसके पती की सोनी की चेन और अंगुठी उन्होंने छीन ली फिलहाल अमरित सिंग का इलाज MGM अस्पताल में चल रहा है आरूपी मकतार सिंग और गैरी सिंग में से मकतार सिंग को पकड़ लिया गया है जबकि गैरी सिंग फरार है बताय जा रहा है कि दोनों नशे के आदी है यह गए थे कहीं बाहर अपना अकलब गुमने फिर में तो इनसे कोई दो आदमी लोग आए हैं वो इनसे पैसा मांग रहे थे यह नहीं दिये तो उनको मारत के टीप मारत कहां पर हुआ ट्यूप कंपणी के पास क्या चीज़ से ते यह इनके पास चैन और अंग उठी भी था अच्छा वह भी चेंटा ही हो गया चीज में ताइस बाट आपका गाड़ी में दो चत का वाला ग्लैमर में थाना क्या थे ह जानते हैं आपलोंग क्या आपलोंग का पलोंग दोस्ति यारी पोलोशी यह क्या है एक साथ फुन्ते हैं इतर देशपर में भाशपा के राष्टियर निर्तित के निर्देशपर भाशपा द्वारा सभी जिलो में तिरंगा यात्रा निकाली गई जमशेतपूर जिला भाजपा के द्वारा भी निताजी सुभाश मैदान से ये यात्रा निकाली गई जो शहर के विभिन्नच शेत्रों से होते हुए बापस मैदान में आकर समाप्थ हुई जिले के सांसद इस दारान यात्रा में मौजुद रहें वहीं भाजपा जिला कमिटी के पधाधी कारी समेथ तमाम वरिस्टे नेता एवं सैकडों की संख्या मी कारिकरता इस दारान हातों में तिरंगा जहंडा लेकर देश प्रेम का संदेश सभी को देते नजर आएं इस दारान जिले के सांसद विदुदवरन महतों ने कहा कि देश के प्रधान मंत्री ने घर घर तिरंगा अभ्यान की शुरुवात की है उसी को भाच्पा आगे बढ़ाते हुए एक भारत स्रेष्ट भारत का नारा लेकर तिरंगा यात्रा निकालते हुए एकता और भाईचारा का संदेश सभी को दे रहे हैं पुरा विश्चो अभर में उसी का परिणाम है कि आज लगातार दोस दिन से लगातार हमारे विभीन कश्पे में देश के विभीन चेतरों में तिरंगा जातरा निकला जारा ताकि लोगों की राष्टिय का दपरती और प्रेम बड़े और राष्टिय का पर समर्पी तो और इसको जागरन काने आने मला पिड़ी इसे सदिनता का मौत्तों को समझे उदर जम्शेतपूर के सितरेम देरा थाना शेतृ से उरीसा पूलिस वजम्शेतपूर पूलिस ने सयुक्त अभ्यान के तहत 24 टन स्क्रैप को जब्त किया है यह स्क्रैप उरीसा के जिंदल कंपनी से निकला था जिसे जहारकर के पत्रातू में पहुँचना था रविवार एहले सुभा लगभग चार बजे पुलिस ने ये चापे मारी की बताय जाता है कि जिंदल उडिसा से निकला स्क्रैप जो पत्रातू पहुँचना था लेकिन वहाँ बीच से ही गाइव हो गया उडिसा पुलिस इसकी जाँच में जुटी थी जहां रविवार को उनके हाथ सफलता लगी और पुलिस ने सिताराम डेरा थाना छेतर में इस्थानिय पुलिस के मदद से स्क्रैप को बरामत कर लिया हालांकि इसके कारुबारी अभी फरार हैं जिसकी तलाज में पुलिस जुटी हुई है अब कर लोकेशन के द्वारा पता किया गया कि जमसेतपुर में ही इनका कुछ माल खफाया गया है तो वह कि पुलिस आई और शिताराम डेरा थाना पुलिस के द्वारा उसके सहोग देके चपा माना गया तो इसमें यहां पे इनका माल को बरामत किया इतना माल होगा? और गनेश के पापा हमसे ना भंग्या पिसाई जैसे सूपर हिट गीतों पर भोजपुरी गाई का कलपना पत्वारी ने जमसेतपूर में घंटो भक्ती गीतों पर शोताओं को जुमाया जमसेतपूर में जय महाकार सेवा संग द्वारा पवित्र सावन महा के उपलक्ष में विशाल भजन संध्या का आयोजन किया गया जहां सो प्रसिद्य भजन गाई का कलपना पत्वारी ने अपने भजन गायन से सभी को बाबा भोले के भक्ती में लीन कर दिया वैसे संग के द्वारा इस तरह का आयोजन पहली बार किया गया है बड़ी संख्या में शहर के प्रभुदिजन एवं कई नेतगनों के साथ इस्थाने श्रधानों की भीड यहां भजन सुनने के लिए उमड़ी जहां भजन गाई का कलपना पत्वारी ने बाबा भोले के भजनों से समा बांध दिया अपने भजनों के गाईन से उन्होंने सभी को बाबा भोलेनात के भक्ती में जोमने को मजबूर कर दिया और जमशेदपूर परसूडी के नामों टोला में संस्कृति फाउंडेशन और श्यामा प्रसाद मिलन संग के संयोग प्रयास से निश्युलुक दंत चिकिसक शिविर और आई चेक अप केम्प लगाया गया वहीं जानकारी देते हुए संस्कृत फाउंडेशन के अध्यक्ष मुन्मुन चकरवर्ती अश्यामा प्रसाद मिलन संग के सचीव दिबेंदु सरकार ने कहा कि हमेशा इस तरह क्या कारिकरम वेलोग करते है ताकि आम जनता को मदद होता रहे कल जमशेदपूर में जारकन आंदोरंकारी शहिद निर्मलमातों की शहादत दवस को जामुमो जिला समीती भव्यरूप से मनाएगी जिस मराज्य के मुख्यमंत्रे ही मंसोरिन शिर्कत करेंगे इसके तैयारियों को अंतिम रूप देने हेतू जामुमो के चार विधायकों के उपस्थिती में जिला कमीटी एवं प्रदेश कमीटी के निताओं ने एक बैठक परिसदन में किया जहां विधायक सर जिला अध्यक्ष रामदा सोरेन, विधायक समीर महंती, विधायक संजीव सरदार एवं विधाई का सवीतर महतो मौझूद रही जिला अध्यक्ष विधायक रामदा सोरेन ने इस दोरान कहा कि वीर सहीद निर्मल महतो के सहादत दिवस को जामुमो भव्य रूप से मनाएगी राजी के मुखे मंद्री श्रधांजली सभा में शामिल होंगे और सभी मिलकर वीर सहीद को नमन करेंगे दो साल कोबीड और कोरोना के कारण आठ अगस और 25 दिशंबर इनकी सहादत दिवस और जनम दिन को नहीं मना पाए और यह पहली बार है थोड़ा सामान होने के बाद आज पहली बार होगा कि बीर सहीद नियवर महतो का सहादत दिवस में लोग हम लोग एक साथ जुटेंगे और इसमें हमारे राज के मुखमात्री माने हिमाशली जी रुपस्तित होंगे इसलिए आज हम लोग ये निने ले लिए संदेश दे दिये जिला से परखन को पर्खन को कल दिन को एक बचे दिन को एक बचे यहां हमारे राज के मुखमी बंटिल मने हिमाशली जी पहूँचेंगे उदर्जमशेतपूर में राज्टे तेली साहु महासंगठन के दुआरा सम्मान समारो कायोजन निर्मल भवन में किया गया जहां बड़ी संख्या में समाज के प्रबुध जनों को सम्मानित किया गया तेली समाच को एक जूट करने एवं समाच के उत्थान के मद्दे नजर इसका आयोजन किया गया समाच के बीच बहतर कारे करने वाले प्रभुजनों को यहां समानित किया गया इस दोरान जिला अध्यक्ष मनुझ गुपता ने कहा कि रविवार को इस समारों के माध्यम से जिला कमिटी के तमाम इकाईयों का विस्तार गिया गया साथी समाच के लोगों के समक्ष उत्पन होने वाले जाती प्रमान पत्र की समस्या समेत कई अन्य समस्याओं पर यहां चर्चा की गई साथी आगामे दिनों में इसके आंदोलन पर भी चर्चा की गई में चार तेली भाईयों का हत्या हुआ जिस पर अभी तक न उसकी गिरतारी हुई है और नहीं सरकार उसके कुछ कदम उठाई है यह थाना को जगह विविन विविन थाना चित में हुई है तो इस सभी चीज को लेकर हम लोग नौ तारी को इस जिला में भी धरना परदसन के कारेक्रम कर रहे हैं उपाई कारेल समक्ष और उनके माध्यम से मुख मंत्री को एक ग्यापन सौप रहा है नौ तारी को चौरस्या परिवार जमशेदपूर की ओर से रविवार को नाग पंचमी महुसव का आयोजन गुलमोरे अस्तित तक खालसा कलब में किया गया जहां नई कमीटी के चैन को लेकर मतदान की प्रक्रिया भी अपनाई गई विदिवत रूप से पूजा अर्चना करिस की शुरुआत की गई बड़ी संख्या में पुरुस्व महिलाएं यहां मौजूद रहे इस दौरान समाच के कई कमीटी के लिए चुनाव की प्रकिरिया की गई वैसे कमीटी में कुल बारा पद है जिसमें नौ पद के उमिदवार पुर्व से ही निर्विरोध विजय घ्मुसित किये जा चुके थे वहीं अध्यक्ष एवं सहसचीव के पद के लिए कुल नब्बे मतदाताओं ने अपने मतादीकार का प्रयोग किया वहीं समाच के महासचीव ने कहा कि कारिकरम के अंड में मेधावी छात्रों को सम्मानित किया जाएगा वहीं सम्मानित करने वाले हैं सभी सदस के कि मोमेंटम दिया जाएगा कितना वोटर्स है हम लोग पर भी 90 वोटर्स है यहां जो अभी अपना मतदान करेंगे और हम लोग के काज कार्णी में 12 के लिए मतदान होता है और गुंजे इसलाम लंगर कमीटी के ओर से कदमा नियू रानिक कुदर में लंगर बाटा गया कदमा इस्तितर नियू रानिक कुदर में गुंजे इसलाम लंगर कमीटी की ओर से कमीटी के 42 साल पूरा होने पर लंगर बाटा गया लंगर में सभी समुदाय के लोग शामिल हुए इस आयोजन में स्वास्त मंत्री बना गुपता बतोर मुख्यातिती शामिल हुए यहां आके बहुत काफित खूसू कि यह लंगर समिती जो है यह लंगर समिती उन्नी सौसी से चालू है और आज भी यह मुहरम के पर्व को आपस के सोहार दोर प्रेम के साथ मनाने का ताम करते हैं और सभी समुदाय के लोग एक दूसरे के साथ प्रेम और विश्वास के साथ इस पर्व में सरीक होते हैं और मैं बहुत गधाई देने आया हूँ, बहुत सुप्तामना देने आया हूँ, इसी तरह का प्रेम और विश्वास समाज में बना रहे। राभिया टेक्निकल इंसिट्यूट में इंसिट्यूट के डिरेक्टर जावेद अक्तर द्वारा हसन इमाम मलिक को समानित किया गया। जब घर में सम्मान मिलता है तो अच्छा रखता हूँ, यह प्राउड आफ जम्सेट्यूट, हम लोगों को प्राउड है डाक्टर असन में इमाम मलिक के उपर कहां से चले, उनका सफर कहां से हुआ, कितने तंग गलियों से हुआ, और आज यह उपिस मुकाम पे हैं, तो हम लोगों का ऐसा लगा जिनको वाकिन सम्मानित करना चाहिए, उनका हौसरा बढ़ाना चाहिए, और उनके इसे काम्यादी को दिल से स्विकार करना चाहिए वक्तों चला है अब एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद खबरे और भी है, तब तक के लिए देखते रहेए, सिटे नियूज चिकन केर, यहां आपको चिकन और मटन के सभी आइटम उपलब्ध होंगे शादी पार्टी के ओर्डर के लिए स्पेशल डिसकाउंट तो हम लोगों का चिकन दुकान जो है 20 साल हो गया है, इसी खुशी में अब हम लोग हर दिन अपने कस्टमर के लिए नया उपाहर लाएगा अब हर दिन नया-nyया कस्टमर को उपाहर दिया जाएगा, जो भी चिकन ले नहाएगे उनको ग्योट की दिया जाएगा अब ये हमेशा सालो भर चलेगा और इसका बंपर नाम फर्स्ट धन्मरी को निकलेगा जो साइकल हो सकता हीरो का साइकल है तो एक बार अवश्य पधारे हमारे आउटलेक में या कॉल कर हमें ओर्डर दे हमारा पता चिकन केर धतकीडी कम्यनेटी सेंटर के सामने सापची कदमारोड जमशेदपुर सोनारी नर्सिंग हों बिमारी चाहे छोटी हो या बड़ी हमें चिंता है आपकी हम नहीं चाहेंगे कोई भी तकलिफाई आप तक और अगर आती है तो फिक्र ना करें क्योंकि हम हैं आपके साथ सोनारी नर्सिंग हों जाँ जमशेदपुर के प्रसिद डॉक्टर्स जो अपनी परवा ना करती हुई करेंगे आपकी परवा सोनारी नर्सिंग हों पिछले 15 सालों से दे रहा है अपनी सेवाएं यहां हर तरह के छोटे और बड़े ऑपरेशन्स किये जाते हैं यहां हर तरह की बिमायों का इलाज किया जाता है सोनारी नर्सिंग हों में शहर के प्रसिद डॉक्टर्स अपनी सेवाएं दे रहे हैं सोनारी नर्सिंग हों का संचानल डॉक्टर जीबी सिंग अलाउट दिन सित्रकी और लट्री सिंग के द्वारा किया जा रहा है मेरा नाम डॉक्टर जीबी सिंग है और मैं जो हूँ टाटा में ऑस्पिटल से रिटार किया हूँ 36 साज तक काम किया है टाटा में ऑस्पिटल में और हैड अपध़ आई डिपार्टमेंट से रिटार्मेंट हुआ है उस समय से ही मेरी एक इच्छा थी कि इस एरिया में एक छोटा सा नर्सिंग होम को जिसमें हम लोग नीचे तपके के लोग या कम अम्दमी वले लोग हम लोग के पास आ सकें हम समझते हैं आज के अपनों का डर्द और हम आज स्वाशन देते हैं उनके अच्छे स्वास्त का हमारा उद्देश्य स्वास्त समाज का निर्मान करना है हम जानते हैं और मानते हैं कि स्वास्त जीवन ही स्वास्त भारत निर्मान के प्रतिया काला कदम हम करते हैं आपके स्वस्ति जीवन की मंगल कामना हमारा पता है सोनारी नर्सिंग होम कागल नगर रोट नंबर साथ सोनारी चम्शेथपूर हमारा कॉंटेक्ट नंबर है 911 34 38 213 सेवक पूजा भंडार जम्शेथपूर में पिछले 95 वर्षों से आपकी सेवा में हमारे यहां सभी प्रकार के पूजा सामगरी उपलब्ध है यहां आपको आयुर्वेदिक सभी विश्वस्निय कमपनियों की दवाएं आसानी से उपलब्ध होंगे साथ ही मेवा मसाला विभिन तरह की जड़ी बूटियां रंगोली सामगरी और पित्तल के बर्तन कुछिक दामों में मिलेंगे तो एक बार अवश्य पधारे हमारा पता सेवक पूजा भंडार शौप नमबर तीन मसाला पट्टी बिश्टुपुर जमशेदपुर वेक के बाद मैं प्रीती सागर एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ इंडिस्ट्रियल के तरफ से एक लोकल मिटिंग का आयोजन जमशेदपुर के न्यू टेक आटो प्राइवेट लिमिटेट कमपनी के परिसर में किया गया मेटिंग के अधिक्षिता मैटल फाइशन के महासचीव रगुनात पांडे ने की बैठक में न्यू टेक आटो प्राइवेट लिमिटेट के मैनेजिंग डिरेक्टर मुकेश कुमार गांधी एवम यूनियन के अध्यक्षिव लखन सिंग साथ ही साथ रिवेनी प्रशाद भी मौझूद थे बैठक का विशय था सेफटी एवम हेल्थ जिस पर अगुनात पांडे ने मजदूरों को उनकी सेफटी को लेकर जागरुक किया साथ ही साथ उन्हें ये भी बताया कि वह सेफटी को लेकर अगर काम करे तो वह अपने साथ साथ अपनी फैमली की भी केर कर पाएंगे मुकेश कुमार गांधी ने कहा कि सेफटी का पालन कर काम करना है ताकि छोटी छोटी शाबधानियों से ही हम बड़ी सुर्गटना को रोग सकते हैं बैठक में लगबग 170 मज़़ूर उपस्थित थे सेफटी एवं हेल्थ की जागरुकता को लेकर मज़़ूर भी काफी उच्साहित थे उधर युवा जदियू के प्रदेश सचीव मनोनित होने पर मनोजमांजी को सम्मानित किया गया जंता सेवा समिती के संरक्षक मनोजमांजी को युवा जडियू के प्रदेश सचीव मनोनित किये जाने पर हिंदू राष्ट्रे सकती संगठन संस्था की रीना तिवारी ने उसको पुस्पगूच और भगवा गमचा दे कर सम्मानित किया मौके परमांजी ने उनकी पूरी टीम का भार प्रकट किया और हर संभव सहयोग करने का अस्वाशन दिया जमशेदपूर में हो गई बोनस समझोता की शुरुवात राकिश्वर पांड़े ने कराया 19 पीसदी बोनस MTMH के करमचारियों को मिरेगा जागलाब टाटा स्टिल के सहयोग से संचालित मेहर बाई टाटा मेमोरियल अस्पताल के करमचारियों का बोनस समझोता सनिवार को हुआ इस साल का ये पहला बोनस समझोता हुआ है बोनस समझोता को लेकर लगातार वारता करने के बाद सनिवार को बोनस समझोता पर हस्ताक्षर किया गया जमशेदपुर सहर में हर साल मजदूर नेता और इंटर के अध्यक्ष राकेश्वर पांडे की अध्यक्षिता में बोनस समझोता पहला होता है इस ट्रेंड को राकेश्वर पांडे ने बरकरार रखा है। इसके तहत कर्मचारियों को इस साल M.T.M.H. में 19 फीजदी बोनस मिलेगा। इस साल M.T.M.H. में 19 फीजदी बोनस मिलेगा। आज का ये कारकरम जो हो रहा है, रंगारंग कारकरम है, सावन महसो के नाम से, ये खील भारतिय गोंड आधिवास संच के द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है। और इस सावन महसो कराने का मतलब है कि हम लोग के समाज में महिलाओं का संगटन को बढ़ाना है। और महिलाओं के द्वारा इस संगटन को और मजबूती से चलाना है। और इसके अलावे हमारे समाज में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको कभी सम्मान नहीं मिला है। उनको सम्मान देने का हम लोग काम कर रहे हैं। जैसे आज कुछ महिलाओं को सम्मानित किया गया है जो बुजुर्ग महिला है, जो समाज से सम्मंदित है। उसी तरह हम लोग आगे बहुत सारे महिलाओं को, बुजुरुक्तों, पुरुसों को भी इस समाज के द्वारा समानित करेंगे ताकि उनको लगे कि हम इस समाज के हैं चलते चलते एक बार फिर सनजर डालेंगे अब तक की सुर्खियों पर गोल्मूरी में स्थानी ये वकों ने अमरित सिंग से की मारपेच चेन और अंगुठी की की छिनताई देश भर में भाजपाद्वारा सभी जिलों में निकाली गई तिरंगा यात्रा और अभी के लिए बस अतना ही कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ तब तक के लिए देजिए सिटे नियूस के पूरे टिम को इजासत नमस्कार के लिए अन्य खबरों के सा्थ